आज मैं बना रही हूँ gobhi की बहुत ही टेस्टी और चटपटी रेसिपी। ये झटपट से बनकर तैयार हो जाता है और बनते ही फटाफट सफाचट भी हो जाता है। ये खाने में इतने टेस्टी लगते हैं, अगर एक बार आपने इस तरीके से बनाकर खा लिया ना तो बार बार बनाएंगे। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस टेस्टी और चटपटी रेसिपी को बनाने के लिए gobhi को हम इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, जैसे सब्जी के लिए काटते हैं ना वैसे ही। gobhi को मैंने काट कर अच्छे से पानी से धोकर साफ कर लिया। ये 600 ग्राम gobhi है और आप ताज़े और फ्रेश वाले ही gobhi लें। अब यहाँ पर हम 8 से 9 लहसुन की कलियाँ, आधा इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे और इसे दरदरा इस तरीके से हम कूट लेंगे। इसके बाद हम एक बर्तन में यहाँ पर 2 चम्मच मैदा लेंगे, 2 टेबल स्पून जो बड़ा वाला चम्मच होता है ना उससे, और 2 टेबल स्पून ही यहाँ पर हम कॉर्नफ्लोर लेंगे। अब इसमें कूटा हुआ लहसुन अदरक डाल देंगे। 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर मैं डाल रही हूँ, ये तीखा कम होता है, कलर अच्छा आता है। आधा छोटा चम्मच गोल की या काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, 1 छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। उसके बाद इसमें पानी डालेंगे। तो पानी आप ना हल्का हल्का करके ही, थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। अब पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये जो बैटर है ना, इसे एकदम पतला नहीं बनाना, ये देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी इसकी हमें रखनी है। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ना इसमें हम gobhi डाल देंगे। उसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि बैटर पतला हो गया है तो इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर या मैदा डाल दे। और यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें अब अच्छे से मिक्स हो चुकी है, gobhi के ऊपर अच्छे से कोटिंग आ चुकी है। तो अब हम गर्म तेल में ना gobhi का एक एक पीस इस तरीके से उठाएंगे और थोड़ी-थोड़ी दूरी पर डालते जाएंगे, जिससे कि ये gobhi के पीस आपस में चिपके नहीं। अगर आप एक साथ ना gobhi का पीस डाल देंगे एक ही बार में तेल में तो ये आपस में चिपकने लगेंगे, चिपक जाते हैं। और gobhi का पीस डालने के बाद ना इसे थोड़ी देर आप तलने दें। थोड़ी देर के बाद जब ये नीचे से इस तरीके से तल जाए ना तब इसे पलटे। ये देखिए आसानी से बिना चिपके ये आसानी से पलट जाते हैं और सारे पीस देखिए यहाँ पर एकदम अलग-अलग हैं। और इसे मीडियम फ्लेम पर ही तले, जिससे कि ये क्रिस्पी बने रहें। ज़्यादा क्रिस्पी के चक्कर में ना इसे लो फ्लेम पर नहीं तले, नहीं तो ये ऑयली बन जाएंगे और हाई फ्लेम पर ये क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो मीडियम फ्लेम पर अलटते पलटते हुए इसे इस तरीके से हम तल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये जो gobhi के पीस है अच्छे से तल चुके हैं, तो इसे अब हम निकाल लेते हैं। और इसी तरीके से बाकी जो gobhi के पीस हमने मिक्स करके रखे हैं ना तेल में डालकर, उसे भी अच्छे से हम मीडियम फ्लेम पर तल लेंगे। ये देखिए कितने क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं, सुनाई दे रही है ना आवाज़। आप चाहे तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए अब इसे फटाफट से हम चटपटा बनाते हैं। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। तेल गर्म होने के बाद इसमें आठ से नौ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक काट कर डाल देंगे और इसे भुन जाने के बाद इसमें हरा प्याज का वाइट वाला पार्ट डाल देंगे। तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और इसे हम भूनेंगे। तो यहाँ पर ज़्यादा नहीं भूनना, हाई फ्लेम पर बस इसे हम आधा से एक मिनट के लिए भून लेंगे। इसके बाद इसमें बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और एक प्याज को मैं मोटे टुकड़ों में इस तरीके से काट कर डाल रही हूँ। आप शिमला मिर्च और प्याज को अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम नमक डाल देंगे। तो नमक हमने गोभी में भी पहले डाला था तो उस हिसाब से आप डालें। और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और इसे हाई फ्लेम पर ना आधे मिनट के लिए भून लेंगे। तो इन सब्जियों को ना हमें पकाना नहीं है, बस हल्का सा सौटे कर लेना है। तो आधे मिनट के बाद इसमें अब हम क्या करेंगे कि दो टेबल स्पून टोमेटो केचप डाल देंगे। उसके बाद एक टेबल स्पून सोया सॉस डाल देंगे। अगर कलर आपको और ज़्यादा डार्क करना है तो आधा चम्मच और डाल सकते हैं। दो table spoon red chilli sauce डाल देंगे, एक टेबल स्पून विनेगर डाल देंगे। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए सॉस को चलाते हुए आधे से एक मिनट के लिए पका लेंगे, इससे टेस्ट अच्छा आता है। इसके बाद इसमें हमने जो गोभी जिस बर्तन में मिक्स किया था ना, उसमें पानी डालकर इसमें डाल देंगे। तो ये लगभग एक चौथाई कप से हल्का सा ज़्यादा है। तो इसे पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसमें उबाल आने देंगे। इसमें देखिए उबाल आ जाने के बाद अब इसमें हमने जो गोभी फ्राई करके रखा था ना, उसे डाल देंगे। उसके बाद बारीक कटा हुआ हरा प्याज डाल देंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ग्रेवी वाली बनानी है तो एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को पानी में डालकर मिक्स कर ले और ग्रेवी वाली बना ले। और यहाँ पर हरा प्याज डालकर हम गोभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें देखिए अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और ये हमारा झटपट सा टेस्टी चटपटा ड्राई gobhi manchurian बनकर रेडी है। आप इसे रोटी, चावल, पूरी, पराठा, नान किसी के भी साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसी तरीके से आप ग्रेवी वाली भी बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, आप भी बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।